omshanti. आप सबको 6 नवंबर के ईश्वर वरदान में स्वागत है। जितनी भी समस्याएँ हैं उनको हम पार कर सकते हैं मास्टर सर्वशक्तिमान बन करके, और जितनी भी परेशानियाँ आ रही हैं हमारे पास में उनको हम पार कर सकते हैं अपने श्रेष्ठ शान में रह करके। आज का ये जो वरदान है इन्हीं चीज़ों को हमें समझाता है और दर्शाता है। तो परमात्मा के अपने ही महावाक्य में सदा अपनी श्रेष्ठ शान में रहे परेशानियों को मिटाने वाले मास्टर सर्वशक्तिमान भव। सदा यह वरदान स्मृति में रहे कि हम अपनी श्रेष्ठ शान में रहने वाले, औरों को भी परेशानी को मिटाने वाले, औरों की भी परेशानी को मिटाने वाले मास्टर सर्वशक्तिमान हैं। सिर्फ अपनी ही नहीं, औरों को भी मदद करने वाले, कमजोर नहीं, श्रेष्ठ शान के तख्त नशीन हैं। जो अकाल तख्त नशीन, बाप के दिल तख्त नशीन श्रेष्ठ शान में रहने वाले हैं, वह स्वप्न में भी कभी परेशान नहीं हो सकते। फिर सुनेंगे, जो अकाल तख्त नशीन, ये मुझ आत्मा का तख्त है इस शरीर के अंदर, अकाल तख्त है ये मुझ आत्मा का, परमात्मा का अकाल तख्त है परम धाम में जहाँ पर वो निवास करते हैं। उसके लिए हमने धरती पर भी हमने कई जगहों पर उनकी छवि अकाल तख्त की बना के रखी हुई है, जिसके हम गुरुद्वारों में भी देखते हैं। तो परमात्मा कहते हैं कि हर एक आत्मा का शरीर के अंदर ही बसने का स्थान, रहने का स्थान ही क्या है, अकाल हो गई आत्मा और तख्त हो गया जहाँ पर वो बैठती विराजमान है। तो इस शरीर के अंदर हम आत्मा जहाँ टीका लगाते हैं, हम यहाँ पर, हम अकाल आत्मा यहाँ के तख्त में रहती हैं। तो परमात्मा कहते हैं जो अकाल तख्त नशीन, बाप के दिल तख्त नशीन श्रेष्ठ शान में रहने वाले हैं। एक तो अकाल तख्त नशीन कि मैं आत्मा हूँ और इस शरीर के द्वारा कर्म करा रही हूँ मैं आत्मा, अपने मन बुद्धि संस्कारों के द्वारा उनको इस्तेमाल करके, और बाप के दिल तख्त नशीन श्रेष्ठ शान में रहने वाले हैं, मतलब परमात्मा के दिल पे चढ़ना मतलब उनके अनुसार सारे विकारों को छोड़ते जाना, पवित्र बनते जाना, आगे बढ़ते जाना। वे सपने में भी कभी परेशान नहीं हो सकते, क्योंकि उनको सत्यता मिल जाती है, पहचान आ जाती है, क्या सही है क्या गलत है, कौन किस तरीके से बिहेव कर रहा है, क्यों कर रहा है, सब समझ आता है। और देखा जाए तो रावण के जितने भी तरीके हैं, काम क्रोध लोभ अहंकार, ये सारे कमज़ोर तरीके हैं। परमात्मा का जो तरीका है वो सीधा तरीका है और बहुत कम लोग अपनाते हैं, इसलिए उनको डर भी नहीं रहता है। कोई कितना भी परेशान करे लेकिन अपनी श्रेष्ठ शान में ही रहते हैं। और व्यक्ति परेशान कर सकते हैं, ताने मार सकते हैं, टॉन्ट कर सकते हैं, आपको गलत बोल सकते हैं, भला बुरा बोल सकते हैं, ऊंच नीच की बातें कर सकते हैं, लेकिन जब आप देह के भान से दूर हैं तो आपके ऊपर इन चीज़ों का असर और कम होता जाता है। तो प्रैक्टिस वही है, तख्त नशीन, मैं आत्मा हूँ।
शरीर शरीर की चीज़ें, वस्तु, इन सारी चीज़ों को लेकर के, इनके लपेटे में लेकर के लोग हमें जब ऊपर नीचे, ऊंचा नीचा कहते हैं, उससे बचने के लिए अपने आप को आत्मा समझने की प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है, जो कि brahmakumaris में सिखाई जाती है। तो उस नशीन, तख्त नशीन में रहें और परमात्मा के दिल तख्त नशीन में बैठे रहें, इससे बड़ी और कोई फीलिंग नहीं है, ताकि हम सारी परेशानी को पार करते रहें। omshanti इसके साथ।